तो गाइस, मैं हूं राजा और आप देख रहे हैं Technical raja यूट्यूब चैनल को। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप घर बैठे अपने sbi का atm pin generate कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड, आपको ना ही ब्रांच जाने की ज़रूरत है और ना ही एटीएम मशीन पर जाने की ज़रूरत है। आप सिर्फ घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से अपना atm pin generate कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहना है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको एक चीज़ बताई थी कि किस प्रकार से आप अपना एटीएम कार्ड अप्लाई कर सकते हैं, वो भी घर बैठे यूनो sbi के थ्रू। उसके बाद दोस्तों, मेरा एटीएम कार्ड मेरे घर पर आ चुका था, उसकी भी अनबॉक्सिंग करके मैंने आप लोगों को बताई हुई है। तो आपने उन दोनों वीडियो को अगर नहीं देखा है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आसानी से आप उस वीडियो को देख सकते हैं और अपना एटीएम कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बता देते हैं कि किस प्रकार से आप अपना atm pin generate कर सकते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर क्रोम में आकर ऑनलाइन sbi सर्च करना है। उसके बाद आपको नेट बैंकिंग में लॉगिन हो जाना है। हमें कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है यूजर नेम और पासवर्ड डालने का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो कैप्चा शो रहा है उसको फिल करके आपको आसानी से इस पर लॉगिन कर लेना है। फ्रेंड, जैसे आप लॉगिन करते हैं तो आपको यहाँ पर ओटीपी को फिल कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है। तो दोस्तों अब हम सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। उसके बाद आपको ऊपर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ई सर्विस का, तो आपको सिंपल सा इसी पर क्लिक कर देना है। सही ई सर्विस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन मिल जाता है एटीएम कार्ड सर्विसेज, तो हमें एटीएम कार्ड सर्विसेज पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों और भी आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, जैसे कि ATM card block, ATM pin generation, new ATM card activation. तो हमें atm pin generate करना है तो इसी पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, using one time password, using profile password. आप जिससे भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर आपको यूजिंग प्रोफाइल पासवर्ड के थ्रू बनाकर अपना atm pin बता देते हैं। तो हमें इस पर टैप कर देना है। प्रोफाइल पासवर्ड यहाँ पर फिलअप कर देना है, जैसा कि आपने कभी भी बनाया होगा, जो कि आपका प्रोफाइल पासवर्ड होगा उसको फिल कर देना है। उसको फिल करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर नीचे सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अब यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर शो हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपल सा कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपना कार्ड नंबर चूज कर लेना है। यहाँ पर मेरे दो एटीएम कार्ड एक्टिवेट शो हो रहे हैं, तो हमें यहाँ पर दूसरे नंबर वाला एटीएम कार्ड यहाँ पर पिन जनरेट करना है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर आपको जो atm pin बनाना है उसके पहले दो अंक डाल देने हैं, जो भी आप बनाना चाहते हैं। तो हमें यहाँ पर दो अंक यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद सिंपल से सबमिट कर देना है।
दोस्तों अब दो अंक आपके मोबाइल नंबर पर सेंड किए गए होंगे, तो आपको उन दोनों को मिलाकर यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद सिंपल सा सबमिट कर देना है। क्या आप लोग डिस्प्ले पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो हमने दो अंक बनाए थे उसके बाद दो अंक यहाँ पर भी हमें सेंड किए गए हैं। तो हमें दोनों को मिलाकर यहाँ पर पिन डाल देना है। तो हम यहाँ पर दोनों को मिलाकर अपना पिन बना लेते हैं, उसके बाद सबमिट कर देना है। डियर फ्रेंड, अब आप यहाँ डिस्प्ले पर देख सकते हैं new ATM pin number has been updated successful, यानी कि हमारा एटीएम पिन जनरेट आसानी से हो गया है, वो भी बिना एटीएम मशीन पर जाए घर बैठे ही हमने आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ दिखा दिया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपना एटीएम पिन जनरेट कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसी इसी बात पर वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक पर, तब तक के लिए टेक केयर।